हेलो फ्रेंड्स सुक समीधी चैनल में आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे तुलसी माला की महिमा के बारे में यानि तुलसी की माला धार्न करने के कौन-कौन से फायदे हैं वीडियो शुरू करने से पहले करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब के साथ एक घंती है जिसे प्रेस करें ताकि कोई भी इंपोर्टन वीडियो मिस ना हो तो फ्रेंड्स जैसा कि आप सभी को पता ही होगा की तुलसी की माला दो तरह की होती है शाम तुलसी माला और राम तुलसी माला शाम तुलसी की माला धारन करने से विशेश रूप से मांसिख शांती प्रापत होती है इश्वर के प्रति श्रद्दा भक्ती बढ़ती है मन में सकरात्मक भावना का विकास होता है अध्यात्मिक उंती के साथ ही परिवारिक तथा भोतिक उंती होती है रामा तुलसी की माला को धार्न करने से व्यक्ति के अंदर आत्म विश्वाश में व्रदी तथा सात्मिक भावनाय जागरत होती है अपने कर्तव या पालन के प्रती मदद मिलती है तुलसी की माला में विदूत शक्ती होती है। तुलसी की माला पहने से बुखार, जुखाम, सिर्दर, चमडी के रोगों में भी लाब मिलता है। सक्रामक बिमारी और अकाल मिलती भी नहीं होती। तुलसी की माला पहने से व्यक्ती की पाचशक्ती, तेज बुखार, दिमाग की बिमारी और वायूस बंदी अनेक रोगों में लाब मिलता है। तुलसी की माला पहने से यश, केती और सुभाग्या बढ़ता है। तुलसी का पत्ता खाते रहने से किसी भी प्रकार का रोग और शोक नहीं होता है फ्रेंड्स आज मैंने आपको बताया है तुलसी माला की महिमा यानि फाइदे I hope आज की इंफरमिशन आपको पसंदाई होगी पसंदाई हो तो इसे लाइक करें शेर करें जहां भी आप लोगों से मिलते जुलते हैं ट्विटर, वाटसब, फेस्बुक मिलते हैं कल ऐसे ही एक वीडियो के साथ तब तक आप सबको जाश्री कृष्णा